नमस्कार दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से आपने देखा होगा Cryptocurrency के बारे में बहुत ज्यादा चर्चा हुई है। इसको लेकर सरकार बिल भी लाने वाली है, लेकिन I am sure कि अभी भी काफी लोग ऐसे हैं जिनको इसके बारे में जो बेसिक होता है, मतलब Cryptocurrency एग्जैक्टली है क्या, ये किस तरह से डिफरेंट है जो ट्रेडिशनल हम मनी का इस्तेमाल करते हैं, यूएस डॉलर, रूपी हो गया, उससे ये किस तरह से डिफरेंट है। और अक्सर इसके अंदर आप सुनते होंगे ब्लॉकचेन के बारे में, तो वर्क कैसे करता है, वो सारी चीजें मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। सबसे पहले हम देखेंगे कि एग्जैक्टली ये Cryptocurrency है क्या, इसका मतलब क्या होता है। देखो, बहुत ही सिंपल तरीके से, जिस तरह से आप रुपए का इस्तेमाल करते हो, यूएस डॉलर का इस्तेमाल करते हो, मीडियम ऑफ एक्सचेंज की तरह, मतलब आप बाहर गए, मार्केट गए, आपको कोई सामान खरीदना है तो आप रुपए पे करते हो, आप देते हो और उसके बदले आपको सामान मिल जाता है। सेम उसी प्रकार से Cryptocurrency भी आप एक मीडियम ऑफ एक्सचेंज कह सकते हैं। लेकिन हाँ, अभी क्या है कि सभी लोग इसको एक्सेप्ट नहीं करते तो हर जगह ये चल नहीं पाता। जिस जिस दुकानों पर इसको एक्सेप्ट किया जाता है वहीं पर आप इसको मीडियम ऑफ एक्सचेंज इस्तेमाल कर सकते हो। इसमें एक डिफरेंस और भी है कि ये डिजिटल फॉर्मेट में होता है। आपने देखा होगा डॉलर क्या है, ये फिजिकल फॉर्म में है, आप नोट है उसको इस्तेमाल कर सकते हो, आप उसको देख सकते हो। लेकिन क्रिप्टो जो करेंसी होती है वो डिजिटल फॉर्मेट में होता है पूरी तरह से, उसका फिजिकल फॉर्म नहीं होता। और दूसरा जो सबसे खास बात इसका यह है कि ये इंक्रिप्टेड फॉर्म में होता है, मतलब जो टेक्नोलॉजी इसमें इस्तेमाल की जाती है कि इस मनी को बनाया कैसे जाएगा, इसको वेरीफाई कैसे किया जाएगा। जैसे कि आज के डेट में जो आपके पास रुपए है, 2000 का नोट है, 2000 का नोट किसने प्रिंट किया, ये आरबीआई ने प्रिंट करवाया। तो यहां पर क्या है कि इस केस में क्या होगा, Cryptocurrency के केस में इंक्रिप्शन का इस्तेमाल किया जाता है। जब भी कोई नया Cryptocurrency बनेगा, अब आपको पता होगा बिटकॉइन हो गया, तो बिटकॉइन जैसे जैसे क्रिएट हो रहे हैं वो इंक्रिप्टेड फॉर्म है। इंक्रिप्टेड फॉर्म का मतलब होता है कि ये सिक्योर फॉर्म में है, इसको कोई क्रैक नहीं कर सकता। और जब भी इसको वेरीफाई करना है तो ये इंक्रिप्टेड टेक्नोलॉजी के माध्यम से ही होगा। तो ये मेन डिफरेंस है जो हम ट्रेडिशनल मनी की बात करते हैं और जो Cryptocurrency हो गया। और आज के डेट में जो सबसे बड़ा Cryptocurrency है, जो कि एक नॉमेनक्लेचर बन गया है, अक्सर आप बिटकॉइन बोलते होंगे, तो बिटकॉइन क्या है, वो एक प्रकार का Cryptocurrency है। Cryptocurrency बहुत तरीके के होते हैं, जैसे इथेरियम हो गया, लेकिन अगर आप सबसे बड़ा वर्ल्ड का largest in terms of market capitalisation देखोगे तो वो बिटकॉइन होता है। फिर दूसरे नंबर पर आता है इथेरियम। इसमें एक और चीज मैं आपको बताता हूं, जैसे ट्रेडिशनली जो फाइनेंशियल डील्स होती हैं उसके अंदर क्या होता है, एक थर्ड पार्टी ऑर्गेनाइजेशन होता है, मतलब एक आप होते हो बायर होता है, दूसरा सेलर होता है, लेकिन बीच में यहां पर थर्ड पार्टी ऑर्गेनाइजेशन है, इसको कहा जाता है सेंट्रल बैंक। जैसे भारत के अंदर सेंट्रल बैंक कौन सा है, आरबीआई है, तो ये उसका इंपॉर्टेंट रोल होता है।
जो कि अप्रूव करता है कि जो पैसा आप दे रहे हो वो जेन्युइन है कि जेन्युइन नहीं है। ये ट्रेडिशनल फाइनेंशियल डीलिंग होती है। लेकिन Cryptocurrency के केस में क्या होता है कि ये प्राइवेट कंप्यूटर्स जो होते हैं उनका एक नेटवर्क से इसको अप्रूव किया जाता है। जैसे कि आप भी इसका आप, आप भी इसको अप्रूव कर सकते हो। मतलब यहाँ पर मैथमेटिकल जो जो सॉल्यूशंस वगैरह हैं वो निकालने होते हैं, जो क्रिप्टोग्राफिक पजल्स हैं उसके माध्यम से जो भी ट्रांजैक्शंस हैं वो ऑथेंटिकेट किया जाता है। जैसे कि मान लो आपको जो बिटकॉइन है, वन बिटकॉइन आपको ट्रांसफर करना है अपने फ्रेंड को, तो जब आप इसको ट्रांसफर करोगे, जब आप इसको पेमेंट करोगे, तो यहां पर विश्व भर में क्या होता है कि कॉन्स्टेंटली जो प्राइवेट कंप्यूटर्स हैं, नेटवर्क है पूरे प्राइवेट कंप्यूटर्स का, वो उसकी तरफ काम कर रहे होते हैं, वो पजल को सॉल्व करते हैं और उसी के माध्यम से जो ट्रांजैक्शन है वो आपका पूरा होता रहता है। तो इसी प्रकार से Cryptocurrency वर्क करता है। और अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि ये जो पजल सॉल्व किया जाता है इतने सारे कंप्यूटर्स के द्वारा, वो आखिरकार क्यों करेंगे? मतलब कि आप अपने घर के बिजली का इस्तेमाल क्यों करके आप अपना दिमाग उसके अंदर लगाओगे, आपको इससे क्या फायदा है? देखो इसमें क्या होता है कि जब भी आप कोई पजल सॉल्व करते हो, मतलब आपका जो कंप्यूटर पजल सॉल्व कर रहा है उसमें आपको रिवॉर्ड दिया जाता है in terms of crypto currency. आ रहा है समझ में? जैसे कि मान लो बिटकॉइन है, बिटकॉइन एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर किया जा रहा है, तो उस पजल को सॉल्व किया जा रहा है ताकि वो ट्रांसफर हो सके। तो वो जब सॉल्व हो रहा है तो आपका एक्स्ट्रा बिटकॉइन आपको रिवॉर्ड में दिया जाएगा। और इसी प्रोसेस को हम कहते हैं माइनिंग। इसको माइनिंग कहा जाता है। एक तो नॉर्मल होता है कोयले की माइनिंग, इसकी माइनिंग, लेकिन यहां पर आप जो सॉल्व कर रहे हो ना पजल को, आपका कंप्यूटर सॉल्व कर रहा है, तो आपको रिवॉर्ड के तौर पर यहां पर बिटकॉइन मिल रहा है, तो इसी को माइनिंग कहा जाता है। और ये सारी जो चीजें चलती हैं, जो काम करती हैं, जो टेक्नोलॉजी है इसके पीछे, उसको हम कहते हैं ब्लॉकचेन। आया समझ में? तो I hope कि धीरे धीरे आपको चीजें लिंक हो रही होंगी, समझ में आ रही होंगी। तो जितना भी ये चीज मैंने आपको बताया उसके पीछे कौन सी टेक्नोलॉजी है, उसको कहा जाता है ब्लॉकचेन। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि ये ब्लॉकचेन कहां से आ गया। देखो जो बिटकॉइन की हम अक्सर बात करते हैं ना, इसको ज्यादातर बोला जाता है कि एक पर्सन हो सकता है जिसका नाम है सतोशी नाकामोटो। अब ये सतोशी नाकामोटो अभी तक आज तक पता नहीं चल पाया है कि क्या कोई पर्सन है या फिर ग्रुप ऑफ पीपल है, क्या वो जिंदा है, मर गया, मतलब इसके बारे में हमें अभी तक कुछ भी पता नहीं है। लेकिन बेसिकली क्या हुआ था, 2008 का जो फाइनेंशियल क्राइसिस आया था उसके बाद उसने इस तरह का अकाउंटिंग सिस्टम लेकर आया ताकि यहां पर जो बिटकॉइन है, जो डिजिटल करेंसी है, वो वजूद में आ सके। और उसने ये आइडिया दिया कि जो भी ट्रांजैक्शन होगा, जो भी वैल्यू होगी मनी की, it will be recorded digitally. आ रहा है समझ में? जैसे कि आरबीआई आज के डेट आज के डेट में आप रुपए का जो भी ट्रांसफर करते हो, ऑनलाइन बैंकिंग करते हो, नेट बैंकिंग ट्रांसफर करते हो, आज के डेट में उसका ट्रांजैक्शन किधर रिकॉर्ड होता है? सबका उसका रिकॉर्ड आरबीआई के पास होता है। लेकिन ये वाले जो डिजिटल करेंसी होंगे, Cryptocurrency होंगे, उसका रिकॉर्ड क्या किसी सेंट्रल बैंक के पास होगा? नहीं होगा। यहां पर बेसिकली क्या हो रहा है कि पब्लिकली अवेलेबल लेजर है एक प्रकार से, मतलब जो अकाउंटिंग सिस्टम होता है ना, ये नोट किया जाता है कि ये ये सारे ट्रांजैक्शंस यहां पर हुए हैं।
लेकिन ये ट्रांजैक्शन कोई देख नहीं पाएगा, ये इंक्रिप्टेड फॉर्म में होता है। मैंने आपको बताया ना, सिक्योर फॉर्म में होता है और एनोनिमस फॉर्म में होता है, इसको कोई देख नहीं सकता। तो ये जो लेजर है ना, जैसे कि पहले के जमाने में क्या होता था, आप कहीं पर अ, अ, कोई सेठ है वो आपका कोई काम कर रहा है यहाँ पर, तो लिखता था ना बही खाता जो बनाता था, तो एक प्रकार से आप कह सकते हो जो बही खाता बनता है इसका पूरा ट्रांजैक्शन का, उसी को ब्लॉकचेन कहते हैं। अब आप खुद सोच के देखो, लगातार यहाँ पर ट्रांजैक्शंस होते जा रहे हैं, होते जा रहे हैं, तो जितना ज्यादा ट्रांजैक्शन होता जाएगा ब्लॉकचेन उतना ज्यादा लंबा होता जाएगा एक प्रकार से। यही होता है आपका ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी। लेकिन अब इसको लेकर क्या हो रहा है ना कि धीरे-धीरे कुछ वॉइसेस ऐसे उठ रहे हैं, मतलब कि यहाँ पर, अ, ये बोला जा रहा है कि हमें Cryptocurrency के बजाय स्टेबल कॉइन पर शिफ्ट होना चाहिए। देखो Cryptocurrency आज के डेट में क्या है, अ, अ, जैसे बिटकॉइन है, इथेरियम है, इसकी कोई वैल्यू नहीं है। कहने का मतलब अक्सर क्रिटिसिज्म यही देखने को मिलता है कि कोई सरकार इसको एक्सेप्ट नहीं करती, मतलब कि इसकी कोई वैल्यू नहीं है नीचे से कि आगे चलकर ये फेल भी हो सकता है। तो यहां पर आजकल जो वॉइसेस उठ रहे हैं उनका ये कहना है कि हमें स्टेबल कॉइन की तरफ जाना चाहिए। अब क्वेश्चन आता है ये स्टेबल कॉइन क्या होता है। देखो स्टेबल, इसके नाम से आप समझ सकते हो, स्टेबल रखना, जैसे कि बिटकॉइन कभी दस हजार डॉलर हो जाएगा, कभी पचास हजार डॉलर हो जाएगा, क्या पता आगे आने वाले समय में ये वन लाख डॉलर हो जाए, फाइव लाख डॉलर हो जाए, यू नेवर नो, मतलब बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करता है। लेकिन स्टेबल कॉइन क्या है ना कि ये भी एक प्रकार की Cryptocurrency कह सकते हो, लेकिन ये क्या है कि इसकी जो वैल्यू होगी, मतलब इस स्टेबल कॉइन की जो वैल्यू होगी वो डिपेंड करेगा दूसरे फिएट करेंसी के ऊपर। फिएट करेंसी कौन सा, वही जैसे रूपी हो गया, यूएस डॉलर हो गया। तो I am sure कि आपने Cryptocurrency के बारे में सुना होगा, जैसे कि टीथर, यूएसडी कॉइन, ये सब क्या है ना, इनकी जो वैल्यू है वो डिपेंड करेगी यूएस डॉलर के ऊपर। मतलब कि यूएस डॉलर की वैल्यू अगर बढ़ेगी तो इन स्टेबल कॉइन की भी जो वैल्यू है वो भी ऊपर बढ़ेगी। तो यहां पर स्टेबल कॉइन को लेकर काफी लोग उत्साहित हैं। कई सारे जो सोवरेन गवर्नमेंट हैं उनका भी ये कहना है कि ठीक है, हम Cryptocurrency को तो बाकी की जो Cryptocurrency है उसको बढ़ावा नहीं दे सकते, लेकिन ये जो स्टेबल कॉइन है उसको हम बढ़ावा दे सकते हैं। अब इससे होगा क्या कि मान लो टीथर जो है वो यूएस डॉलर के साथ लिंक्ड हो गया, कोई दूसरा स्टेबल कॉइन है वो रूपी के साथ लिंक हो गया, तो यहां पर जब लिंक होंगे तो ये इनके ऊपर डिपेंड कर रहे हैं। और ऑब्वियस सी बात है फिएट करेंसी बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट तो करती नहीं है और इसलिए स्टेबल कॉइन भी बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट नहीं करेंगे। तो इसको लेकर थोड़ी बहुत एक्सेप्टेंस आपको देखने को मिलेगी विश्व भर में। तो ये है आपका पूरा Cryptocurrency होता क्या है बहुत ही सरल शब्दों में, और ये वर्क कैसे करता है, होप की सब कुछ समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं, कई लोगों को शायद पता ना हो, how are cryptocurrencies bought, मतलब आप किस तरह से खरीद सकते हो। देखो दो तरीके होते हैं, एक तो ये हुआ कि आप उसकी माइनिंग कर लो, मैंने आपको बताया ना, लेकिन उसके लिए आपको क्या है, बहुत सारा कंप्यूटर चाहिए, इंटरनेट की स्पीड चाहिए, मतलब बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी वगैरह उसमें बर्बाद होता है। इसमें भी आप सुनते होंगे माइनिंग में बहुत इलेक्ट्रिसिटी खर्च होता है, इस, इसको लेकर क्रिटिसिज्म आता है। एक तो ये हो गया कि आप अपने खुद के मेहनत से यहां पर आप उसकी माइनिंग कर लो। दूसरा होता है कि आप किसी दूसरे से यहां पर खरीद सकते हो। जब आप खरीदोगे उसको भी आप दो तरीके से कर सकते हैं।
एक तो जो एक्सचेंज है वो फैसिलिटेट करेगा, मतलब आपने सुना होगा ना वजीरएक्स, कॉइन डीसीएक्स, कॉइन स्विच, ये क्या एक्सचेंज है, जैसे कि, जैसे कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया जहां पर शेयर्स की एक्सचेंज किए जाते हैं, वैसे ये आपका एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है जहां पर आप उसको खरीद वगैरह खरीद सकते हो, बेच सकते हो। तो एक तो ये होता है, पीयर टू पीयर ट्रांजैक्शन भी होता है। पीयर टू पीयर मतलब हो गया कि आप अपने एक, एक पर्सन से दूसरे पर्सन आप सिंपली आपने ट्रांसफर कर दिया अपने Cryptocurrency को। जहां तक हमारा सवाल है, भारतीयों का सवाल है, हमारे लिए सबसे सिंपल तरीका है इसको खरीदने का कि इस तरह के जो एक्सचेंजेस होते हैं वहां पर आपको अपने आप को रजिस्टर करना होगा और फिर वहां से आप खरीद पाएंगे। अब खरीद कैसे पाएंगे? जब आप अपना रुपी, मतलब आपके बैंक अकाउंट में जो पैसा पड़ा हुआ है उसको आपको ट्रांसफर करना होता है एक वॉलेट के अंदर। वॉलेट कौन देगा? वॉलेट बेसिकली आपको ये जो एक्सचेंज है ना, वजीरएक्स, कॉइन डीसीएक्स, ये जो एक्सचेंजेस हो गए, ये आपको एक प्रकार से वॉलेट प्रोवाइड करते हैं। तो आप अपने नेट बैंकिंग के माध्यम से या फिर ई वॉलेट, मतलब आपने मोबीक्विक सुना होगा, राइट, मोबीक्विक हो गया, नेट बैंकिंग हो गया, आईसीआईसीआई बैंक, एक्सिस बैंक, वहां से आप अपना ट्रांसफर करते हो पैसा इस Cryptocurrency एक्सचेंज के वॉलेट के अंदर। और फिर जब आपके पास वहां पर पैसा आ गया, फिर आप कोई भी बिटकॉइन या कोई भी Cryptocurrency खरीद पाएंगे। लेकिन अब यहां पर देखो प्रॉब्लम क्या है, यहां पर आता है पहला जो एंट्री बैरियर है। बैरियर कैसे था आपको याद होगा, आरबीआई ने एक डायरेक्टिव जारी किया था और कहा था कि जितने भी हमारे देश के अंदर फाइनेंशियल सिस्टम है, जो भी बैंक्स हो गए, मोबाइल वॉलेट्स हो गए, वो लोग इस तरह के ट्रांजैक्शंस को फैसिलिटेट नहीं करेंगे, ऐसा आरबीआई ने बोला था। लेकिन आगे चलकर सुप्रीम कोर्ट ने आरबीआई के डायरेक्टिव को क्वॉश कर दिया था, रद्द कर दिया था और यह कहा था कि आरबीआई इस तरह के डायरेक्टिव नहीं दे सकती, मतलब कि जो फंडामेंटल राइट है हमारा बिजनेस करने का, काम करने का, उसको लेकर आरबीआई इस तरह से ये नहीं कह सकती कि आप, आप इस तरह की चीजें फैसिलिटेट मत करो। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोल तो दिया था, लेकिन आज के डेट में भी अगर आप देखोगे ना, बहुत सारे बड़े बैंक्स ऐसे हैं जो कि यहां पर क्रिप्टो में आपको ट्रेड नहीं करने देते। मतलब आप, आपका सपोज बैंक अकाउंट है एसबीआई के अंदर, ठीक है, मैं एग्जांपल ले रहा हूं, I don't know कि एसबीआई से ट्रांसफर होता है कि नहीं, लेकिन मान लो एसबीआई है, एसबीआई से आप किसी क्रिप्टो एक्सचेंज के अंदर आप अपना पैसा ट्रांसफर करना चाहते हो ताकि वहां से आप बिटकॉइन या बाकी के Cryptocurrency खरीद सको, लेकिन एसबीआई उसको अलाउ नहीं कर रही है। भले ही सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर जारी कर दिया है कि आपको अलाउ करना पड़ेगा, लेकिन आज के डेट में बहुत से ऐसे बैंक्स हैं जो कि इस तरह की फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं करते। इसके अलावा जो ई वॉलेट हो गए, जैसे पेटीएम है, मोबीक्विक है, तो आज के डेट में सिर्फ मोबीक्विक ऐसा ई वॉलेट है जिसके माध्यम से आप वजीरएक्स और इस तरह के एक्सचेंज में अपना पैसा ट्रांसफर कर सकते हो। जब आप ट्रांसफर कर दोगे तब आप वहां से जाकर बिटकॉइन को खरीद सकते हैं। तो इस तरह से बिटकॉइन और बाकी के जो Cryptocurrencies हैं वो खरीदा जाता है। लेकिन इसके ऊपर अभी रिसेंटली मैंने वीडियो भी बनाया था, आपको बताया था कि सरकार ने अनाउंस कर दिया है कि विंटर सेशन के अंदर ये बिल लाने वाली है जिसके माध्यम से जो प्राइवेट Cryptocurrencies हैं, मतलब जितने भी प्राइवेट Cryptocurrency हो गए, चाहे बिटकॉइन है, ये सब प्राइवेट के अंदर आते हैं, तो इसको यहां पर बैन किया जाएगा और सरकार मतलब आरबीआई खुद का डिजिटल करेंसी निकालने वाली है। इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो अवेलेबल है, आप उसको देख लेना। लेकिन जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्योंकि हम डिजिटल ट्रांजैक्शन की बात कर रहे हैं, तो भीम ऐप बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
इससे रिलेटेड यहाँ पर दो स्टेटमेंट मैंने डाले हैं, बताइए कौन सा करेक्ट होगा। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.